हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं UP triple S C ITI instructor 2024 की Document Verification के लिए कॉल लेटर जारी हो चुका है। आप लोगों को Document Verification के लिए कॉल लेटर कैसे डाउनलोड करना है, डॉक्यूमेंट्स को कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स को तैयार रखना है, कौन कौन से Document को ले जाना है, सभी जानकारी इस वीडियो में आप लोगों को मिलने वाला है। आपको Document Verification डाउनलोड करने से लेकर एक एक जानकारी आप लोग को इस वीडियो में डिटेल से मिलेगा, तो वीडियो को अंत तक बने रहेगा, सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिलेगी। यूपी ट्रिपल एस सी के तरफ से एक Pdf यहाँ पे आया हुआ है, जो कि हमने Success Career Telegram Channel में अपना भेज दिया है। इसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे टेलीग्राम का, यदि ज्वाइन नहीं हो तो ज्वाइन होकर इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। इस Pdf को समझना बहुत ज़रूरी है, अगर इसे आप मिस करते हैं तो बहुत चीज़ों को मिस करेंगे। फिर इसके बाद मैं आप लोगों को यहाँ पे क्लियर करने के बाद आपको Document Verification वाले सेक्शन पे ले चलूँगा, वहाँ मैं एक एक चीज़ों को डिस्कस करूँगा। यहाँ पे देखिए, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से पिकअप भवन तृतीय तल गोमती नगर 14 अगस्त 2024 को ये जारी हुआ है। इसमें जो विज्ञापन जीरो दो परीक्षा दो हज़ार दो हज़ार बाईस मुख्य अनुदेशक मुख्य परीक्षा के अंतर्गत यहाँ पे तैंतीस सौ अठारह कैंडिडेट को रिजल्ट जारी किया गया था। फाइनली उसका अभ्यर्थी अर्हता अभिलेख परीक्षण हेतु परिणाम आयोग की वेबसाइट पे जारी कर दिया गया था सत्ताईस सात दो हज़ार चौबीस को। अब ये तैंतीस सौ अठारह कैंडिडेट को अभिलेख परीक्षण यानी कि Document Verification के लिए बुलाया गया है। इक्कीस आठ दो हज़ार चौबीस से आयोजित किया जाएगा अभिलेख परीक्षण का। पूरी डिटेल शेड्यूल जारी हो गई है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये तैंतीस सौ अठारह कैंडिडेट को कब और कैसे जाना है, कहाँ जाना है वो देख लीजिए। तो आपको अपनी अभिलेख परीक्षण के लिए यानी Document Verification के लिए उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग पिकअप भवन तृतीय तल गोमती नगर लखनऊ में जाना है। कब जाना है वो भी हम डिस्कस करेंगे। अलग अलग डेट पे सभी को बुलाया गया है, जिसके लिए कॉल लेटर जारी हो गया है। यहाँ पे देखिए क्रम संख्या दिया हुआ है, साथ में यहाँ पे दिनांक दिया हुआ है। पाली वन पाली टू, दो पालियों में आपका Document Verification होगा, एक सुबह दस बजे से और एक दोपहर डेढ़ बजे से। ठीक है, प्रत्येक दिन साठ साठ कैंडिडेट को यानी कि 120 कैंडिडेट को बुलाया गया है। सुबह में साठ कैंडिडेट, शाम में साठ। तो इक्कीस आठ दो हज़ार चौबीस से ये Document Verification स्टार्ट हुआ है और ये Document Verification देखेंगे पच्चीस नौ दो हज़ार चौबीस यानी कि टोटल अट्ठाईस दिन Document Verification चलेगा तैंतीस सौ अठारह कैंडिडेट का। बीच में यदि कोई छात्र छूट जाते हैं तो यहाँ पे पच्चीस नौ दो हज़ार चौबीस को शाम वाली पाली में अठारह प्लस अनुपस्थित जो भी अभ्यर्थी बीच में अनुपस्थित रहेंगे जिस भी रीजन से लिखित रूप में देकर उन्हें उपस्थित होना पड़ेगा। पच्चीस नौ दो हज़ार चौबीस को ये समय मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए जारी हुआ है। अर्हता अभिलेख परीक्षण हेतु और पाए गए अभ्यर्थी को सूचित किया जाता है कि उनके Document Verification लेटर, यानी कि जो कॉल लेटर आया है Document Verification के लिए, प्लस वरीयता प्रपत्र व अन्य छः प्रपत्र आयोग की वेबसाइट पर अपलोड किए गए हैं। सभी को आपको डाउनलोड करना होगा। टोटल छः लेटर है। एक तो Document Verification लेटर है, दूसरा वरीयता प्रपत्र यानी जिसमें आप लोगों को पोस्ट प्रेफरेंस देना होगा, और चार अन्य प्रपत्र हैं जो कि आयोग की वेबसाइट पर अपलोडेड है, वो भी मैं दिखाऊंगा और सभी को आपको डाउनलोड करना होगा, ठीक है। और आगे देख लीजिए यहाँ पे अर्हता अभिलेख परीक्षण हेतु और पाए गए समस्त अभ्यर्थियों को निर्देशित किया जाता है कि अर्हता अभिलेख परीक्षण यानी Document Verification से पूर्व उनके समस्त शैक्षणिक अभिलेखों, आरक्षण संबंधी प्रमाण पत्रों एवं आयु में शिथिलता के समर्थन में प्रस्तुत किए जाने वाले प्रपत्रों, अभिलेख का मूल प्रमाण पत्रों, अभिलेख से मिलान व गहनता से परीक्षण किया जाएगा। यानी कि आपकी जो डॉक्यूमेंट्स है ना, उनको गहनता से यानी कि बारीकी से चेक किया जाएगा। अब यहाँ पे देखिए, अतः अर्हता अभिलेख परीक्षण हेतु उपस्थित होने वाले अभ्यर्थी विज्ञापित अनिवार्य अर्हता के सापेक्ष समस्त अंक पत्र, प्रमाण पत्र, अनुभव प्रमाण पत्र, आरक्षण संबंधी प्रमाण पत्र एवं आयु में शिथिलता के समर्थन में प्रमाण पत्र की मूल प्रतियों को उनको छाया प्रतियों तथा पासपोर्ट साइज के दो रंगीन फोटो के साथ डाउनलोड किए गए Document Verification लेटर प्लस वरीयता प्रपत्र और चार चार प्रपत्रों की मुद्रित प्रतियों में वांछित प्रविष्टियां अंकित कर निर्धारित तिथि व समय पर अर्हता अभिलेख परीक्षण हेतु उपस्थित होना सुनिश्चित है। अब इसको कुछ भाषा में समझ, संक्षेप में समझिए। जब आप लॉगिन करेंगे तो वहाँ पे आपको Document Verification लेटर मिलेगा, वरीयता प्रपत्र और चार चार अन्य प्रपत्रों की मुद्रित प्रतियां मिलेंगी। उन सभी को डाउनलोड करके प्रिंट आउट कराना है। उसके बाद जब आपको दिए गए आपका उसमें दे देगा कि आपको Document Verification कितने तारीख को, उसी डेट में उसी पाली में आपको जाकर Document Verification कराना होगा। अब देखिए, अब आपको लेकर क्या जाना है, अंक पत्र व प्रमाण पत्र दोनों लेकर जाना है। यानी कि देखिए, अगर आपने हाई स्कूल किया है तो हाई स्कूल की मार्कशीट सर्टिफिकेट ले लीजिएगा, इंटरमीडिएट किए होंगे तो उसका भी ले लीजिएगा हाई मार्कशीट सर्टिफिकेट, फिर आईटीआई की मार्कशीट सर्टिफिकेट लगेगा। यदि आप डिग्री डिग्री किए होंगे तो डिग्री यानी बीटेक का मार्कशीट सर्टिफिकेट लगेगा, और यदि आप डिप्लोमा किए होंगे तो मार्कशीट सर्टिफिकेट लगेगा। अगर सेमेस्टर सिस्टम होगा तो सभी सेमेस्टर की मार्कशीट ले लीजिएगा और आपको उसके बाद सर्टिफिकेट लेना होगा, ठीक है। अब उसके बाद आइए, ये हो गया। उसके बाद आपको अनुभव प्रमाण पत्र लेना है, ठीक है। जो भी अनुभव प्रमाण पत्र है वो लेना है आपको। आरक्षण संबंधी प्रमाण पत्र का मतलब है यदि आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो ओबीसी, एससी, S T, E W S, ठीक है, E W S, P H candidate है तो उनका आरक्षण संबंधी प्रमाण पत्र आपका सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा और आयु संबंधी शिथिलता के लिए प्रमाण पत्र। उसके बाद मूल प्रति यानी कि आपको ओरिजिनल सभी चीज़ें लेना होगा, ठीक है, जो भी चीज़ें हमने डिस्कस किया सभी ओरिजिनल रख लीजिएगा, जितने भी आपके पास डॉक्यूमेंट होंगे उन सभी को रख लीजिएगा। उनकी छाया प्रति यानी कि उनकी फोटोकॉपी करवा कर ले रख लीजिएगा और दो पासपोर्ट साइज रंगीन फोटो आपको लेकर जाना है। और उसके बाद Document Verification लेटर, वरीयता, इन सभी को मैं आप लोगों को बता देता हूँ कहाँ से डाउनलोड होगा। अभ्यर्थी को यह सूचित किया जाता है कि चलिए, अर्हता अभिलेख परीक्षण हेतु फोटोयुक्त पहचान पत्र, आधार कार्ड इत्यादि, आप आधार कार्ड ले सकते हैं, पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस सभी को ले लीजिएगा कि मूल प्रति यानी कि ओरिजिनल एवं उनकी स्वहस्ताक्षरित छाया प्रति अवश्य लेकर उपस्थित होए। उसके बाद आपको सेल्फ अटेस्टेड आपका जो पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, उसका लेकर जाना होगा फोटोयुक्त। अब देखिए यहाँ पे अभ्यर्थी को यह भी सूचित किया जाता है कि किसी उचित कारण से यदि कोई अभ्यर्थी निर्धारित तिथि को अर्हता अभिलेख परीक्षण हेतु अनुपस्थित रहता है तो इसकी जानकारी लिखित रूप में अभ्यर्थी द्वारा दिनांक 25/9/2024 को पूर्वाह्न 11 बजे तक आयोग की कार्यालय में दी जाती है। तो सक्षम स्तर में अनुमति के उपरांत उसे 25/9/2024 की द्वितीय पाली डेढ़ बजे से अर्हता अभिलेख परीक्षण हेतु उपस्थित होने के अवसर प्रदान किया जाएगा। इसके अतिरिक्त अर्हता अभिलेख परीक्षण हेतु कोई अन्य अवसर प्रदान नहीं होगा। अब इसको बारे संक्षेप में समझिए, बोल रहा है यदि आपके 21/8/2024 से आपका Document Verification स्टार्ट हो रहा है और 25/9/2024 तक आपका Document Verification चलेगा। इससे पहले यानी 24-25 की सुबह तक यदि आप किसी भी समय आपका यानी किसी भी डेट को आपका Document Verification पड़ा हुआ है, अगर आप उसी दिन किसी कारणवश नहीं जा रहे हैं तो आपको लिखित रूप में आयोग पर 25/9/2024 को 11 बजे से पहले आपको लिखित रूप से दे देना है और 25/9/2024 को आपका द्वितीय पाली में आपको यानी कि मौका मिल जाएगा Document Verification के लिए। अब देखिए Document Verification के लिए कॉल लेटर आपको कैसे डाउनलोड करना है तो चलिए उसको दिखाते हैं हम। अब देखिए कॉल लेटर, अटेस्टेशन फॉर्म, वरीयता यानी कि पोस्ट प्रेफरेंस और डिटेल मार्कशीट सभी आपको कहाँ से डाउनलोड करना है। सबसे पहले आपको यूपी ट्रिपल एस सी की official website U P triple S C dot G O V dot in पर आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे चौदह आठ दो हज़ार चौबीस विज्ञापन संख्या जीरो दो दो हज़ार बाईस अनुदेशक मुख्य परीक्षा ये वाली आपको दिखाई देगा, अंतर्गत अर्हता अभिलेख परीक्षण, ये वाले पे आपको क्या करना होगा, क्लिक करना होगा। फाइनली जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका आ जाएगा download document verification letter only examination mode में आपको दिया हुआ है। तो Document Verification के लिए यहाँ पे आपको अपना कॉल लेटर डाउनलोड करना है। उसके लिए आपको अपना यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर, उसके बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ और आपका यहाँ पे जेंडर, फिर उसके बाद आपको अपना कैप्चा डाल लेना है।
कैप्चा डालने के बाद यहाँ पे Download Document Verification लेटर पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपकी डिटेल नीचे ओपन होकर आ जाएगी। उस डिटेल को आप लोग मिला लीजिएगा सारी चीज़ें। उसके बाद और नीचे आना है आपको, ये डिटेल ऊपर मैं हाइड कर दिया हूँ। यहाँ पे आपको रिपोर्टिंग डेट, रिपोर्टिंग टाइम, नाम, डेट ऑफ बर्थ सभी चीज़ें दिखाई देगी। और नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे Download Document Verification लेटर दिखाई देगा। टोटल छः लेटर आपको डाउनलोड करना है। कितने लेटर? छः। पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, छठवां। छः लेटर आपको डाउनलोड करना है। पहला लेटर क्या है? Document Verification. यहाँ पे क्लिक किया टू डाउनलोड लिखा है, इस पर क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद पोस्ट प्रीफरेंस सीट आपको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे आपको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद मार्कशीट फॉर्म डाउनलोड कर लेना है। फिर फिल इंडेक्स कार्ड आपको डाउनलोड कर लेना है और अटेस्टेशन फॉर्म आपको डाउनलोड कर लेना है। सभी पे क्लिक करके आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। टोटल छः हो। चलिए इनको भी हम डिस्कस करेंगे डिटेल से। चलिए एक एक को समझते हैं। यहाँ पे सबसे पहले जो यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म दिया हुआ है ना, हम इसको डिस्कस करते हैं ना, ठीक है, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे देख लीजिए इस एप्लीकेशन फॉर्म में क्या क्या दिया हुआ है। यहाँ पे आपको अपना फ़ोटो चिपकाना है, केवल वक्ष तक three into four semi size की नवीनतम फोटो सौ प्रमाणित यहाँ पर चिपकाएं और तिथि सहित पठनीय हस्ताक्षर भी करें। यहाँ पे आपको Document Verification के दिन आपको यहाँ पे अपना फ़ोटो चिपकाना है और सौ प्रमाणित करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे अभ्यर्थी हाथ से संलग्न अनुदेशकों के अनुसार भरें, यानी कि ठीक है, जिसका है वही फॉर्म को भरेगा। यहाँ पे विज्ञापन संख्या छोड़ दीजिएगा, वहाँ पे वो लोग बताएंगे विज्ञापन संख्या, विभाग संख्या दिया हुए है, विज्ञापन संख्या यहाँ पे दिया हुआ है ऑलरेडी। और यहाँ पे जब आएंगे तो आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर दिखाई देगा, रोल नंबर दिखाई देगा। अब देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म में आपको फिल करना है, ठीक है। यहाँ पे क्या फिल करना है, पद एवं सेवा का नाम यहाँ पे अभ्यर्थी आवेदन दे रहा है, ठीक है, जिस भी पद के लिए आप देंगे वो। उसके बाद अभ्यर्थी का नाम यहाँ हिंदी में, इंग्लिश में दिया हुआ है, हिंदी देवनागरी लिपि में आपको लिखना है, अंग्रेजी के बड़े अक्षरों में दिया हुआ है। उसके बाद आगे आएंगे तो अब अभ्यर्थी के पत्र व्यवहार का पूरा पता आपको यहाँ पे देना है, जैसे आपका ग्राम कहाँ है, पोस्ट कहाँ है, जिला कहाँ है, आपका पिन कोड, डाक कहाँ है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे। फिर उसके बाद आपको ग्राम, नगर, जिला तथा राज्य का नाम, जहाँ अभ्यर्थी अस्थायी निवास है, वो सभी आपको इसमें डिटेल देना है। उसके बाद आपका जन्मतिथि यहाँ पे दिया होगा अंकों में, अब आपको नीचे शब्दों में भी लिखना होगा। उसके बाद इस वाले कॉलम में छः सिक्स नंबर में देखिए आपको क्या फिल करना होगा, अभ्यर्थी के पिता या पति, यानी कि अभ्यर्थी के पिता का या पति का नाम, ठीक है, ये लिखना है। ख में क्या लिखना है आपको, यहाँ पे ख में क्या लिखना है, तो अभ्यर्थी के पिता या पति का जन्म स्थान लिखना है, ठीक है। उसके बाद अभ्यर्थी के पिता या पति का पता, ठीक है, यहाँ ग में लिखना है। उसके बाद घ में क्या लिखना है, यहाँ पे तो यहाँ लिखना है, पिता पति ने कभी अपनी राष्ट्रीयता बदली है, यदि हाँ तो पूरा विवरण दें। तो यहाँ पे आपको नहीं कर देना है या खाली छोड़ दीजिएगा, ये आपको करना है। उसके बाद सातवें नंबर पे आइएगा, सातवां नंबर देखिए यहाँ पे बोला जा रहा है क्या अभ्यर्थी तथा अथवा अभ्यर्थी के पिता पति जन्म तथा अथवा अधिवास से भारतीय नागरिक है, यदि नहीं तो पूरा विवरण दें और आवश्यक प्रमाण पत्र भी संलग्न करें। तो यहाँ पे आपको हाँ कर देना है। देखिए यहाँ पे बोला जा रहा है कि अभ्यर्थी के अभ्यर्थी तथा अभ्यर्थी के पिता पति जन्म तथा अथवा अधिवास से भारतीय नागरिक है तो हाँ कर देना है, नहीं करेंगे तो आपको पूरा विवरण देना होगा, ठीक है। उसके बाद आगे आइए आठवें नंबर में, क्या अभ्यर्थी विज्ञापन में उल्लिखित किसी भी प्रकार का आरक्षण चाहते हैं? उत्तर हाँ या नहीं में दीजिए। यदि हाँ तो जाति वर्ग का पूरा विवरण दें, निर्धारित प्रपत्र जाति प्रमाण पत्र संलग्न करें। अब यहाँ पे यदि आप हाँ बोलेंगे तो आपको जिस भी जाति से होंगे, जैसे ओबीसी, एससी, एसटी, उसका आपको प्रमाण पत्र देना होगा, ठीक है, जाति प्रमाण पत्र, ठीक है, यहाँ पे आपको डिटेल देना है। उसका ख में दिया है, आठवें ख में, क्या अभ्यर्थी विज्ञापन में उल्लिखित विभिन्न वर्ग जाति की आयु सीमा में दे छूट का लाभ चाहते हैं? यदि हाँ तो जाति वर्ग का पूरा विवरण आपको यहाँ भी देना होगा। उसके बाद आगे आइए नाइन नंबर में पूछा जा रहा है क्या अभ्यर्थी विवाह विवाहित हैं, तो विवाहित होंगे तो हाँ करिएगा, नहीं है तो नहीं करिएगा। उसके बाद आइए ख में, नाइन ख में, यदि हाँ तो क्या अभ्यर्थी की एक या एक से अधिक जीवित पत्नियां हैं पुरुष अभ्यर्थियों के लिए, अथवा क्या अभ्यर्थी ने ऐसे पुरुष से विवाह किया है जिसकी एक पत्नी पहले से ही जीवित है, महिला अभ्यर्थी के लिए यहाँ पे आपको ख वाले में देना है। उसके बाद देखिए ख में क्या देना है कि एक से अधिक है तो उसकी भी विवरण आपको देना पड़ेगा, तो ये पॉइंट मैं छोड़ रहा हूँ। अगला देखिए दसवां, सभी शैक्षिक अथवा आगे देखिए यहाँ पे सभी शैक्षिक अथवा प्राविधिक परीक्षा में निम्नलिखित अभ्यर्थी उत्तीर्ण है, उनकी उपाधियों का विवरण आपको देना है। अब यहाँ पे देखिए हाई स्कूल में कौन कौन सा विषय है वो सब लिखना है, आपने ग्रेड अथवा श्रेणी अथवा ग्रेड लिखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे किस वर्ष में हाई स्कूल किया है वो, उसके बाद प्राप्तांक या प्रतिशत आपको लिख रहा है यहाँ पे, उसका प्रदत्त प्रमाण संख्या, प्रमाण पत्र संख्या यहाँ पे देना है, उसका प्रमाण प्रविष्ट का विवरण यहाँ पे आपको देना है। उसके बाद आगे आइए, यहाँ पे इंटरमीडिएट की आपकी इंटरमीडिएट की जो विषय है वो सभी लिखना है, श्रेणी अथवा ग्रेड यहाँ पे लिखना है, किस वर्ष में इंटरमीडिएट किए हैं, उसमें प्राप्तांक या और प्रतिशत कितना है वो लिखना है, स्लैश लगाकर लिखिएगा। उसका प्रदत्त प्रमाण पत्र संख्या यहाँ पे लिखना है, उसका प्रविष्ट प्राप्त विशिष्ट का विवरण आपको लिखना है। वैसे ही अगर आप स्नातक किए हैं तो स्नातक की पूरी डिटेल दिया जाएगा और स्नातकोत्तर किए होंगे तो उसका पूरा डिटेल देना होगा। अब यहाँ पे आइए, अन्य शैक्षणिक प्राविधिक डिप्लोमा या डिग्री अर्हता शोध कार्य आदि का विवरण यहाँ पे देना है। तो अगर आप डिप्लोमा जिस भी स्ट्रीम से किए हुए हैं, ठीक है। स्ट्रीम बोले तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वो। उसके बाद यहाँ पे आपको श्रेणी और ग्रेड देना है और यहाँ पे किस वर्ष में डिप्लोमा हुआ है कंप्लीट वो देना है, प्राप्तांक प्रतिशत देना है, उसका प्रदत्त प्रमाण पत्र संख्या और विशिष्ट विवरण यहाँ पे देना है आपको। आगे आइए, आगे यहाँ पे ग्यारह नंबर देखेंगे, दिया है खेल कूद शारीरिक व्यायाम व्यायाम से प्राप्त प्रवीणता तथा अथवा पाठ्येतर कार्यों में भाग लेने का यदि कोई हो तो पूरा विवरण यहाँ पे आपको देना है, ठीक है। यानी खेल कूद शारीरिक व्यायाम से प्राप्त प्रवीणता तथा पाठ्येतर में भाग लेने की लेने का यदि कोई हो तो वो आपको विवरण देना है। बारह नंबर पे देखिए, अभ्यर्थी अपनी विगत अथवा वर्तमान नियुक्ति का विवरण नीचे दे। अगर आप कहीं पे ऑलरेडी जॉब कर रहे होंगे तो ये चीज़ें आपको देना पड़ेगा, ये छोड़ देता रहा हूँ मैं। तेरह नंबर का देखिए, अभ्यर्थी विज्ञापित अनिवार्य तथा अधिमानी अर्हता से संबंधित विवरण आपको यहाँ पे देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए, क्या अभ्यर्थी ने टेरिटोरियल सेना में कम से कम दो वर्ष की सेवा की है? यदि किए होंगे तो हाँ अथवा नहीं करिएगा। अगर हाँ करेंगे तो यहाँ पे प्रमाण पत्र संख्या देना होगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए, एनसीसी का बी सर्टिफिकेट प्राप्त किया है तो अगर प्राप्त है तो हाँ करिएगा, उसका प्रमाण पत्र संख्या यहाँ पे देना पड़ेगा। पंद्रह नंबर पे देखिए, क्या अभ्यर्थी को किसी फौजदारी न्यायालय द्वारा दंडित किया गया है? यदि हाँ तो पूरा विवरण आपको देना होगा, अदरवाइज नहीं करना है। उसका ख में दिया है, क्या अभ्यर्थी किसी राज्य लोक सेवा आयोग या किसी अन्य चयन आयोग द्वारा प्रतिवारित डिबार किया गया है? यदि हाँ तो विवरण देना है, ठीक है। अगर नहीं होगा तो नहीं करिएगा यहाँ पे, या खाली छोड़ दीजिएगा, वहाँ पे फिल करिएगा जब वो लोग बोलेंगे तब, क्योंकि ऐसा केस में मैक्सिमम कैंडिडेट के साथ ऐसा नहीं होता है। अगला देखिएगा, क्या अभ्यर्थी कभी राजकीय सेवा में पदच्युत किया गया है अथवा हटाया गया है अथवा अनिवार्य सेवा निवृत्त किया गया है? यदि हाँ तो उसका विवरण आपको देना होगा। आगे देखिए सोलह नंबर में क्या दिया है, आवेदन परीक्षा शुल्क के निमित्त जमा की गई राशि का पूरा विवरण दें। आवेदन या परीक्षा शुल्क जो निमित्त जमा की गई राशि है उसको आपको यहाँ पे पूरी डिटेल देना है, जैसे चालान नंबर, धनराशि यहाँ पे शब्दों में देना है, यहाँ पे अंकों में देना है, तिथि, बैंक का नाम, जनपद आदि आपको देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे दिया है कि अभ्यर्थी द्वारा घोषणा, यहाँ पे आपको घोषणा पत्र भरना होगा कि मैं फलाना घोषणा करता हूँ, करती हूँ कि इस आवेदन पत्र में जो वर्ण है वो मेरे संज्ञान एवं विश्वास के अनुसार सत्यपूर्ण है। ये सभी आपको मतलब फिल कर लेना है, अपना नाम, यहाँ अपना हस्ताक्षर, अपना पूरा नाम, यहाँ पे अपना पूरा पता, दिनांक, स्थान, ठीक है, आपको कर देना है, ठीक है। स्टार जो लागू ना हो उसे काट दिया जाए।
जो लागू ना हो उसे काटने के लिए बोला जा रहा है। तो ये तो था एप्लीकेशन फॉर्म का। अब आगे आप लोगों से डिस्कस करते हैं। तो पहला हमने एप्लीकेशन फॉर्म डिस्कस कर दिया, अब हम डिस्कस करते हैं यहाँ पे अटेस्टेशन फॉर्म के, ठीक है, अटेस्टेशन फॉर्म। चलिए इसको देख लेते हैं। अब अटेस्टेशन फॉर्म को यहाँ पे गौर से देखेंगे, देखिए ये क्या लिखा हुआ है, अटेस्टेशन फॉर्म यानी प्रमाणीकरण प्रपत्र। यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर दिया होगा, रोल नंबर दिया होगा, प्रपत्र टू है ये। इसमें देखिए चेतावनी दी है, इस प्रपत्र में कोई गलत सूचना देना या किसी तथ्यपूर्ण सूचना को छिपाना यानी डिस्क्वालिफिकेशन समझी जाएगी और इससे उम्मीदवार का शासकीय सेवा के लिए अनर्ह समझा जा सकता है। ये पहला पॉइंट दिया है, यानी कि आप गलत कोई भी सूचना दिए हैं फॉर्म भरते वक्त तो वो आपको क्या माना जाएगा, अनर्ह समझा जाएगा। दूसरा पॉइंट दिया है, यदि उम्मीदवार इस प्रपत्र को भरने तथा प्रस्तुत करने के बाद डिटेन यानी निरुद्ध दोष सिद्ध होता है, कन्विक्टेड होता है, प्रतिवारित होता है, डिबर्ड आदि किया जाए तो उनके ब्यौरे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ को सूचित किया जाना चाहिए। ऐसा न करने पर यह समझा जाएगा कि तथ्यपूर्ण सूचना छुपाई गई है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे अब देखिए जो फिल करना है आपको, यहाँ पे आपका अभ्यर्थी का पूरा नाम हाई स्कूल प्रमाण पत्र के अनुसार आपको यहाँ पे दिया होगा, उपनामों के साथ यदि हो, कोई हो तो वो दिया हुआ है। दूसरा यहाँ पे आपको फिल करना है पिता का पूरा नाम, यहाँ पे उपनामों के साथ यदि कोई हो तो देना है, तो यहाँ पे अपनी पिताजी का नाम डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे माताजी का पूरा नाम यहाँ पे डाल देना है उपनाम के साथ। उसके बाद यहाँ पे निम्नलिखित की राष्ट्रीयता आपको, यानी कि पिता की राष्ट्रीयता, माता की राष्ट्रीयता, पति की राष्ट्रीयता, पत्नी की राष्ट्रीयता, ये आपको बताना है। सभी में इंडियन डाल दीजिएगा। यदि इस केस में पत्नी होगी, अगर आप विवाहित नहीं है तो इसको छोड़ दीजिएगा, ये नहीं कि सब डाल दिए, पत्नी है ही नहीं, पति है ही नहीं, डाल दें। चलिए अगला देखिए, निम्नलिखित का जन्म स्थान, पति का, पत्नी का, ये जन्म स्थान मांग रहा है। उसके बाद पांचवा देखिए, अस्थायी निवास का पूरा पता। अब आप जहाँ पे रह रहे हैं उसका गांव, थाना, जिला, सड़क मार्ग, गली, मकान संख्या, सभी का आपको यहाँ पे अस्थायी पता देना है। यदि मूलतः पाकिस्तान का निवासी हो तो उस देश में पता तथा भारत में प्रव्रजन यानी माइग्रेशन करने की तारीख यहाँ दी जाए, तो ये छोड़िए ये पॉइंट, कोई भी यहाँ पे पाकिस्तान नहीं है। अगला सिक्स नंबर देखिए, वर्तमान पत्र व्यवहार का पूरा पता, यहाँ पे वर्तमान में जहाँ रह रहे हैं वो आपको देना होगा। आयु तथा जन्मतिथि, देखिए जो चीज़ें आपको पता है ना वो फिल करिएगा, बाकी सब छोड़ दीजिएगा। यहाँ पे मैं जो बता रहा हूँ वो, बाकी जो आपको नहीं समझ में आएगा यहाँ बताने के बाद भी तो उसे खाली छोड़िएगा, जो कि आपको वहाँ पे फिल करना है, ठीक है। अगला देखिए, आयु तथा जन्मतिथि अंकों और शब्दों में, तो यहाँ अंक में दिया हुआ है, शब्दों में आपको लिखना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए, शैक्षणिक योग्यताएं जिससे उम्मीदवार को पंद्रह वर्ष की आयु से शिक्षा प्राप्त करने की स्थान स्कूलों तथा कॉलेजों में व्यतीत किए गए वर्ष दिए गए। तो यहाँ पे स्कूल कॉलेज का आपका नाम पूरा पता देना है पते के साथ, उसका प्रवेश का दिनांक देना है, छोड़ने का दिनांक देना है, परीक्षा में जो पास किए हो वो देना है आपका विवरण। उसके बाद नाइन नंबर में देखिए, कार्यालय या फर्म के यदि कोई हो तो पूर्व विवरण आपको देना है। पते जहां उम्मीदवार ने पहले काम किया है वहां जहां वह इस समय काम कर रहा है, सभी विवरण आपको यहाँ पे देना है। पद नाम लिखना है जिस पर काम किया हो, कर रहा हो, या कार्य का विवरण देना है। यहाँ पे कब से कब तक कर रहे हैं वो कार्यालय फर्म संस्था का पूरा पता देना है। पिछली नौकरी छोड़ने का कारण आपको यहाँ पे देना है, रीजन बताना पड़ेगा। अगला यहाँ पे दस नंबर के देखिए दिया है, क्या आप कभी किसी न्यायालय द्वारा किसी अपराध की गिरफ्तार, अभियोजित, निरुद्ध अथवा आबद्ध, अर्थदंड, दोष सिद्ध किए गए हैं या किसी लोक सेवा आयोग, किसी अन्य चयन आयोग द्वारा परीक्षा चयनों में सम्मिलित होने के लिए प्रतिवारित अनर्ह किए गए हैं या किसी अन्य शिक्षा प्राधिकारी संस्था द्वारा कोई भी परीक्षा देने के लिए वारित या बहिष्कृत किए गए हैं, तो वो आपको यहाँ पे बताना है। यदि आप होंगे तो बताना है, अदरवाइज इसको छोड़ दीजिएगा। अगला देखिए, क्या इस प्रमाणीकरण पत्र प्रपत्र को भरते समय आपके खिलाफ किसी न्यायालय, विश्वविद्यालय, किसी अन्य शिक्षा प्राधिकरण संस्था के समक्ष कोई वाद विचारीन है, तो ये आपको ऐसे ही छोड़ देना है। यदि क या ख का जवाब हाँ है, यानी क और ख का जवाब हाँ है, यानी कि क यानी कि ये किसी भी न्यायालय ये जो दिया हुआ है आप रिस्ट्रिक्टेड है, बहिष्कार किया गया है, या आप किसी के खिलाफ न्यायालय में, विश्वविद्यालय में, ठीक है, प्रमाणीकरण पत्र को भरते समय ये आप संस्था के समक्ष कोई वाद विचार है, तो दोनों को आपको अगर जवाब हाँ है तो वाद, गिरफ्तारी, निरुद्ध, अर्थदंड, दोष सिद्ध, दंडादोष आदि का पूरा विवरण आपको देना होगा। ठीक है, पूरा विवरण देना होगा, ये छोड़ देता हूँ। फिर आपको यहाँ पे घोषणा पत्र, आपका यहाँ पे हस्ताक्षर, पूरा नाम, पता, दिनांक, स्थान लिखना है। तो ये तो था अटेस्टेशन फॉर्म। चलिए नेक्स्ट फॉर्म पे हम डिस्कस, तो हमने एप्लीकेशन फॉर्म डिस्कस कर लिया, अटेस्टेशन फॉर्म। तो अब हम डाउन Document Verification को डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे तीसरा जो फॉर्म दिया हुआ है वो Document Verification फॉर्म है, इसको डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, जिस दिन आप इस Document Verification लेटर को डाउनलोड करेंगे उसी का डेट दिखाई देगा। यहाँ पे आपका रोल नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह दिखाई देगी। यहाँ पे आपको दिनांक डालना है जिस दिन आप जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका नाम और फादर नेम दिया होगा या डॉटर या वाइफ, ये आपको दिया होगा। अब देखिए यहाँ पे अभिलेख परीक्षण प्रपत्र यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे आयोग की विज्ञापन संख्या जीरो दो एग्जाम 2022 के अंतर्गत आपके द्वारा प्रस्तुत ऑनलाइन आवेदन के क्रम में आपको सूचित कर आ, सूचित करने का निर्देश दिया हुआ है। आयोग की दिनांक बारह नौ दो हज़ार चौबीस को दस ए एम बजे आयोग कार्यालय में इंस्ट्रक्टर के लिए लिखित परीक्षा के आधार पर अर्ह पाए जाने का आपका अभिलेख परीक्षण किया जाना है। ये दिया हुआ है आपके पास। दूसरा पॉइंट यहाँ पे दिया है कि आयोग की जो वेबसाइट है उसमें डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म जो कि हमने डिस्कस कर दिया है, प्रमाणीकरण प्रपत्र अटेस्टेशन फॉर्म हमने डिस्कस कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे इंडेक्स कार्ड अभी डिस्कस नहीं किया करेंगे। विभिन्न परीक्षाओं में प्राप्तांकों का विवरण पर डिटेल मार्कशीट आपको ये भी अभी डिस्कस करेंगे। टोटल छः यहाँ पे को डाउनलोड करके पूर्ण रूप से भरें तथा अपने सभी प्रमाण पत्रों जैसे कि अंक तालिकाओं की स्वप्रमाणित प्रतिलि प्रतिलिपियाँ यानी कि आपको सेल्फ अटेस्टेड प्रतिलिपि यानी कि फोटोकॉपी तथा जन्मतिथि प्रमाण पत्र, अनिवार्य शैक्षणिक अर्हता, अधिमानी अर्हता से संबंधित अंक तालिका यानी कि मार्कशीट, प्रमाण पत्र, डिग्री, आरक्षण के संबंध में समक्ष अधिकारी द्वारा प्रदत्त प्रमाण पत्र आदि एवं समस्त मूल प्रमाण पत्रों के साथ अभिलेख परीक्षण प्रक्रिया में सम्मिलित होना सुनिश्चित करना है आपको। यानी कि जिसका यहाँ पे जो डेट दिया हुआ है, जो टाइम, सभी अभिलेखों को लेकर आपको उपस्थित होना है। अब यहाँ पे मूल प्रमाण पत्रों का यहाँ पे देखिए दिया हुआ है, मूल प्रमाण पत्रों का आवेदन पत्र से मिलान के बाद अपेक्षित अभिलेखों की छाया प्रति आयोग की कार्यालय में जमा करनी होगी। यानी कि जो आप फोटोकॉपी ले जाएंगे वो आयोग में जमा हो जाएगी। यदि आवेदन पत्र में आप द्वारा दी गई शैक्षणिक अर्हता, अनुभव आदि से संबंधित सूचना आपके मूल अभिलेखों से भिन्न या गलत पाई जाती है तो आपको अभिलेख परीक्षण से वंचित किया जा सकता है। अभ्यर्थी को यह स्पष्ट किया जाता है कि उनके शैक्षणिक अंक पत्र, प्रमाण पत्र उपयुक्त विज्ञापन की अंतिम तिथि के पूर्व तक का होना चाहिए। ठीक है, इससे पहले का आपका सभी शैक्षणिक अंक पत्र, प्रमाण पत्र होना चाहिए। अगला देखिए, तीसरा पॉइंट क्या दिया हुआ है, अभ्यर्थी अभिलेख परीक्षण के समय अपने पासपोर्ट साइज के दो फोटोग्राफ स्वप्रमाणित अवश्य लाएं। उसके बाद आपका अभिलेख परीक्षण औपबंधिक रूप से स्वीकृत है। उसके बाद यहाँ पे देखिए दिया हुआ है, यदि आप पद की पात्रता अर्हता की शर्तें पूर्ण नहीं करते हैं तो आयोग आपका अभ्यर्थन निरस्त कर सकते हैं। यह स्पष्ट किया जाता है कि आयोग अंक तालिकाओं को सम्मिलित परीक्षा के मूल प्रमाण पत्रों अथवा डिग्री के स्थान पर मान्य नहीं समझते हैं और केवल अंक तालिकाओं के आधार पर आपको संबंधित परीक्षा उत्तीर्ण माना जाएगा। ठीक है, यानी कि बोला जा रहा है कि यहाँ पे आपका जो मूल प्रमाण पत्र है या डिग्री है उस उससे आपका कोई लेना देना है, मतलब लेने देने का मतलब है उससे आपको क्वालिफाई नहीं किया गया है, आपने जो अंक लाया है ना उसके आधार पे यहाँ पे क्वालिफाई किया गया है उत्तीर्ण। जिन परीक्षाओं के परीक्षाफल हाल में प्रकाशित हुए हों, परीक्षा संस्था एग्जामिनेशन बॉडी ने नियमित प्रमाण पत्र सर्टिफिकेट तथा उपाधि डिग्री नहीं दिए हैं, उनके लिए औपबंधिक प्रोविजनल सर्टिफिकेट मूल प्रमाण पत्रों के स्थान पर दिखाना आवश्यक होगा। और जो अभी प्रेजेंट में पास आउट हुए होंगे, जिनके पास सर्टिफिकेट नहीं होगा, ठीक है, मार्कशीट सर्टिफिकेट आपका डिग्री डिप्लोमा आईटीआई, उसका आपको प्रोविजनल सर्टिफिकेट बनवा कर ओरिजिनल दिखाना होगा।
सिक्स पॉइंट देखिए, अभिलेख परीक्षण के समय सभी वांछित मूल अभिलेख प्रस्तुत न करने पर आयोग द्वारा अभ्यर्थी का अभिलेख परीक्षण नहीं किया जाएगा। यानी कि जो भी चीज़ें आप लोगों से अभिलेख परीक्षण Document Verification मांगा गया है, यदि कोई भी Document नहीं होता है तो आपका अभिलेख परीक्षण नहीं होगा। तो आपको हो सकता है आगे डेट दे दे भी सकते हैं, क्योंकि एक डेट दिया हुआ है ना पच्चीस नौ दो हज़ार चौबीस को जो भी कैंडिडेट छूट जाएंगे उनका सेकेंड शिफ्ट में होगा, तो शायद वो समय देंगे आप लोगों को। अभिलेख परीक्षण के समय personal mobile phone silent switch off mode में रखना होगा आपको। तो ये तो था आप लोगों का अभिलेख परीक्षण प्रपत्र, Document Verification लेटर। तो तीन हमने आप लोगों से डिस्कस कर दिया। अब चलिए आगे का फॉर्म को डिस्कस करते हैं। अब यहाँ पे चौथे नंबर पे हम इसको डिस्कस कर लेते हैं, click here to download fill index card. Index card को हम डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे इंडेक्स लेटर को देख लेते हैं, इंडेक्स कार्ड को यहाँ पे क्या दिया हुआ है। सबसे पहले आपका यहाँ पे नाम दिया होगा अंग्रेजी में कैपिटल लेटर में। अब इसे यहाँ पे आपको देवनागरी लिपि में हिंदी में लिखना होगा, ठीक है, अपने नाम को। उसका बाद पिता या पति का नाम यहाँ पे लिखना है आपको। यदि विवाहित स्त्री हो तो पति का नाम लिखेंगी, अदरवाइज पिता का नाम लिखना है। उसके बाद आपको अंकों में जन्मतिथि यहाँ पे दिया है, शब्दों में आपको लिखना पड़ेगा। आपको अस्थायी पता लिखना पड़ेगा, आपकी जो पत्र व्यवहार की पता है वो लिखना पड़ेगा। सेवा या पद का नाम जिसके लिए आवेदन पत्र दे रहे हैं वो आपको यहाँ पे सेवा या पद का नाम लिखना होगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए, क्या आप अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा जाति, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित, सेना सेवा में विमुक्त, इमरजेंसी कमीशन अधिकारी, शार्ट कमीशन अधिकारी, विकलांग अभ्यर्थी, भूतपूर्व सैनिक अभ्यर्थी, यदि हाँ तो वर्ग एक में जाति यहाँ पे लिखना है आपको, यहाँ पे जाति लिखना है और उपजाति लिखना है। उसके बाद यहाँ पे शैक्षणिक तथा प्राविधिक योग्यताएं आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद आगे बढ़िए, परीक्षा जिनमें उत्तीर्ण है वो आपको लिखना है यहाँ पे। उसका विषय जो परीक्षा में लिए हैं वो आपको लिखना है। उत्तीर्ण परीक्षा का अनुक्रमांक लिखना है, यहाँ पे वर्ष लिखना है और श्रेणी लिखना है। उसके बाद आगे आएंगे तो विगत एवं वर्तमान नियुक्तियों का विवरण आपको यहाँ पे देना है। तिथि से कब तिथि तक आपने नियुक्ति वर्तमान में नियुक्ति किए हुए हैं, जिस पद पर काम किया हो या कर रहे हो उसका नाम आपको यहाँ पे देना है। वेतन क्रम वेतन यहाँ पे आपको देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए इंडेक्स कार्ड में कृपया इस पत्रक के रिक्त स्थानों को भरकर अपने आवेदन पत्र के साथ लगावें। सेवा में सचिव उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, पिकअप भवन, तृतीय तल, गोमती नगर, लखनऊ बाईस आठ दस पे ये आपको लगाना है। तो ये तो इंडेक्स कार्ड था। आगे चलिए डिस्कस करते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं यहाँ पे मार्कशीट वाली, ठीक है, यहाँ पे दिया हुआ है मार्कशीट फॉर्म को डिस्कस कर लेते हैं।
अब ये मार्कशीट फॉर्म आपको फिलअप करना होगा। यहाँ पे मार्कशीट फॉर्म के ऊपर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर दिखाई देगा। ये प्रपत्र फोर है, ठीक है। हमने पांच प्रपत्र को डिस्कस कर दिया है, ठीक है, भले सीरियल वाइज इधर उधर हो गया है, उससे क्या हुआ। यहाँ पे देखिए विभिन्न परीक्षा, हाई स्कूल परीक्षा से लेकर यहाँ पे आपका जो नाम है वो आपका नाम दिखाई देगा। अब यहाँ पे विषय दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको हाई स्कूल का डिटेल डालना है, इंटरमीडिएट का, स्नातक किए हैं या स्नातकोत्तर किए हैं उसकी डिटेल आपको डालना है, ठीक है। उसके बाद अन्य परीक्षा यदि कोई हो तो उसका प्राप्तांक और पूर्णांक डालना है। सबसे पहले समझ लीजिए, जैसे यहाँ पे हाई स्कूल का ये कॉलम बनाया हुआ है, ठीक है। तो हिंदी में मान लीजिए आपने अस्सी नंबर लाया है, प्राप्तांक है, पूर्णांक मान लीजिए सौ में से आप लाया है, अंग्रेजी में आप सत्तर नंबर लाए सौ में से, तो इधर आपको पूर्णांक लिखना है, इधर जो आपने नंबर पाया है वो लिखना है, ठीक है। तो टोटल छः आप यूपी बोर्ड से होंगे तो छः आपका क्या होगा, हाई स्कूल में सब्जेक्ट होंगी, वो सब्जेक्ट यहाँ पे लिख देना है। जैसे हिंदी, अंग्रेजी, गणित तो ये दिया ही है, अनिवार्य है। उसके बाद आपको यहाँ पे, उसके बाद इंटरमीडिएट की ऐसे ही डिटेल दे देना है, इधर पूर्णांक और यहाँ पे प्राप्तांक। ऐसे ही स्नातक का यहाँ पे प्राप्तांक, यहाँ पे पूर्णांक, ऐसे ही स्नातकोत्तर का यहाँ पे प्राप्तांक, यहाँ पे पूर्णांक, और अदर कोई है आपके पास अन्य परीक्षा का तो वो भी आपको यहाँ पे डिटेल दे देना है। फिल करने के बाद आपको यहाँ पे टोटल कितना होगा हाई स्कूल में, जैसे 600 का होता है, 600 में मान लीजिए आपका कितना है, 500 है, 400 है, वो आपको देना है। ऐसे इंटरमीडिएट के सामने ये योग आपको लिख देना है कितने में कितना नंबर है। उसके बाद यहाँ पे श्रेणी जिसमें परीक्षा उत्तीर्ण किए हैं वो आपको डिटेल दे देना है। उसके बाद मैं प्रमाणित करता हूँ कि उपयुक्त प्रविष्टियाँ मेरी जानकारी एवं विश्वास के अनुसार सही है, यहाँ पे आपको अपनी हस्ताक्षर करना होगा, ठीक है। तो ये तो मार्कशीट वाला था। आगे चलिए, एक और बचा हुआ है, एक जो बचा है ये लास्ट है। यहाँ पे दिया हुआ है कि डिपार्टमेंट पोस्ट प्रेफरेंस सीट, तो पोस्ट प्रेफरेंस सीट देख लीजिए, इसको हम डिस्कस कर लेते हैं। अब देखिए डिपार्टमेंट पोस्ट प्रेफरेंस यानी कि यहाँ पे पदों हेतु वरीयता प्रपत्र यहाँ पे डाउनलोड करिएगा। यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर, जन्मतिथि और आपका नाम यहाँ पे दिया होगा। यहाँ देखिए पोस्ट पोस्ट प्रेफरेंस आयोग की विज्ञापन संख्या जीरो दो पर एग्जाम 2022 द्वारा विज्ञापित अनुदेशक मुख्य परीक्षा यहाँ इतना के अंतर्गत विभाग विभागों के नियंत्रणाधीन रिक्त पदों पर चयन हेतु वांछित वरीयता निम्नलिखित पदों के समान वरीयता क्रम में कॉलम में आपको स्वेच्छा अनुसार भरना है और ये आपको खुद भरना है। यहाँ पे देखिए आपका विभाग का नाम होगा निदेशक प्रशिक्षण एवं सेवा योजना उत्तर प्रदेश। अब यहाँ पे देखिए कई कैंडिडेट यहाँ पे दस दस बारह बारह पंद्रह पंद्रह सत्रह सत्रह पे फिल किए हुए हैं। आपकी पोस्ट प्रेफरेंस के हिसाब से जितना आप फॉर्म भरते वक्त यहाँ पे डाले होंगे ना, जितने ट्रेड में, वो ट्रेड आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे जैसे कुछ को समझना पड़ेगा आपको। यहाँ पे पद क्रम दिया है, यहाँ पद नाम दिया है, यहाँ पदों की संख्या था और यहाँ पे वरीयता क्रम आपको लिखना है। जैसे मान लीजिए कि आपको पहले नंबर पे फिटर लेना है तो यहाँ पे अंकों में डाल देना है और यहाँ पे आपको शब्दों में लिख लेना है एक, ठीक है। क्या लिख लेना है, एक मिनट, यहाँ पे आपको एक डाल देना है और शब्दों में भी एक डाल देना है। ऐसे ही मान लीजिए आपको दूसरे नंबर पे कारपेंटर लेना है तो दूसरे नंबर पे दो कारपेंटर डाल दीजिए। ऐसे ही तीसरे नंबर पे वेल्डर डालना है तो तीन यहाँ पे लिख दीजिए। ऐसे आपको पोस्ट प्रेफरेंस देना होगा। तो उम्मीद है कि हम और नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे देखिए टोटल, तो आपको जो भी प्रेफरेंस, जैसे मान लीजिए कि वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस पहले पे रखना चाहते हैं तो आपको इसको प्रेफरेंस एक बनाना होगा, ठीक है। तो ऐसे हिसाब से आप बना लीजिएगा। यहाँ पे भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, दिनांक, अभ्यर्थी का हस्ताक्षर आपको ये डाल देना है। तो उम्मीद है हमने सभी पॉइंट पे डिस्कस कर दिया है। और हाँ, सभी ये छः जो लेटर है ना, छः को निकलवा कर अच्छे से फिल करके जाइएगा। जो समझ में नहीं आएगा वो कॉलम छोड़ दीजिएगा। और एक सेट तो बनाकर रख ही लीजिएगा, दूसरा सेट आपको बनाकर रख लेना, इसी को दो दो बार निकलवाइएगा ना, जितने फॉर्म है दो बार, क्योंकि अगर एक फॉर्म में गलती होती है ना तो आप दूसरा फॉर्म भर लें, तुरंत भर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन आपके पास एक्स्ट्रा रहेगा तो ही आप भरेंगे, फिर वहाँ पे खोजना पड़ेगा कहाँ फोटो कॉपी होता है। तो उससे बढ़िया है इसको दो दो सेट रखेंगे। एक गलती होती है तो जो भी चीज़ें गलती, मान लीजिए कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरने में गलत हो गया तो उसके एप्लीकेशन फॉर्म को निकाल कर दूसरा लगा देंगे। तो ये गलतियाँ होती हैं, हो सकता है, उम्मीद है आपको सारी चीज़ें इस वीडियो में समझ में आ गया होगा। आज के लिए वीडियो में इतना ही। किसी तरह की क्वेरी होगी तो आप comment बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।